परिवार को छोड़ कर आई सीमा हैदर के घर जल्द ही कुछ खबरी आ सकती है इस बीच सीमा ने ये भी खुलासा किया है कि वो अपने बच्चे का नाम क्या रखेंगे सीमा हैदर पिछले साल मई में पाकिस्तान छोड़कर भारत की सरहत पार करके आई इसके बाद वो अपने प्रेमी सचिन मिना के साथ ग्रेटर नौइडा में ही रह रही है सीमा अपने साथ अपने चार बच्चे भी लाई थी वो भी सचिन और सीमा के साथ यही रहते है इस भी सीमा हैदर ने सोशल मीडिया में एक इंटर्व्यू दिया है इसके मताबिक वो जल्द ही पांचवी बार मा बन सकती है सचिन और अपने बच्चे के नाम का भी उसने खुलासा कर दिया है सीमा ने बताया कि अगर बेटी हुई तो उसका नाम मीरा होगा अगर बेटा हुआ तो उसका नाम भगवान कृष्ण के नाम पर रखा जाएगा सीमा ने ये भी कहा कि ये खुशकबरी बहुत जल्द मिलेगी सीमा का ये इंटर्व्यू काफी वारल हो रहा है सीमा हैदर जब से भारत आई है तब से वो सोशल मीडिया पर चाई हुई है वो खुद को भारते कहती है उसने भारते नागरिक्ता के लिए आवेदन भी किया है सीमा हैदर खुद को सनातन के रंग में रंगा हुआ दिखाती है वो भारत में सभी त्योहार मनाती है और उनके वीडियो भी सोशल प्लेटफॉर्म पर डालती रहती है पाकस्तान की रहने वाली सीमा हैदर और ग्रेटर नॉइडा के रभूपुरा के रहने वाले सचिन मिना की लव स्टोरी पिछले साल चर्चा में आई थी कुछ साल पहले दोनों की ओनलाइन पगजी गेम खेलते हुए जान पहचान हुई इसके बाद दोनों की दोस्ती प्यार में बदल गए जिसके बाद दोनों नेपाल में मिले सीमा और सचिन ने ये भी दावा किया कि दोनों नेपाल में शादी कर चुके हैं तभी से वो दोनों साथ साथ रह रहे हैं भारत आने के एक महीने तक दोनों छिपकर रह रहे थे लेकिन बाद में दोनों के बारे में पता लगा फुलिस ने दोनों को हिरासत में भी लिया हाला कि बाद में जमानत मिल गई अभी वो चार्च के घेरे में है फिलहाल उसके माबनने की चर्चा जोर उपर है ब्यूरो रिपोर्ट न्यूस एटी